शाप, काला जादू, टोने टोटके। दोस्तों, ये सब कुछ ऐसी बातें हैं जिस पर हर कोई विश्वास नहीं कर सकता। जिसने ये सब कुछ देखा हो या फिर ऐसा कुछ महसूस किया हो, केवल वही किसी वस्तु के शापित होने जैसी बात मान सकता है। इतिहास में बहुत सी ऐसी कहानियाँ दर्ज हैं जो किसी न किसी सांप की दास्तां बयां करती हैं। इन्हीं में से एक है शापित कोहिनूर का राज। कोहिनूर एक 105 कैरेट और 21.6 ग्राम का हीरा है। कोहिनूर का राज, रोशनी का पहाड़, जिसने अनेक सल्तनतों का सूर्य अस्त कर दिया। ये विरोधाभासी पंक्ति सुनकर आपको थोड़ी हैरानी अवश्य हो रही होगी, लेकिन यहाँ एक ऐसे ही पत्थर का जिक्र करने जा रहे हैं जिसने हर उस इंसान की ज़िंदगी बर्बाद कर दी जिसने इसे अपनाया। बेशकीमती हीरा, इतिहास के सबसे महंगे हीरे कोहिनूर, जिसका अर्थ है रोशनी का पहाड़, के बारे में आप सभी जानते ही होंगे। भारत की सरजमी पर विख्यात हुआ यह हीरा भारत की गोलकुंडा की खान से निकाला गया था। यह हीरा आज अंग्रेजी राजघराने की शोभा बढ़ा रहा है। गोलकुंडा के कुछ अन्य हीरे। भारत की गोलकुंडा की खानों से कोहिनूर के अलावा भी दुनिया के कई बेशकीमती हीरे निकाले गए, जैसे great Mughal, Orlov, Agra diamond, Ahmedabad diamond, royalty of India जैसे ना जाने कितने हीरे जो कोहिनूर जितने ही बेशकीमती हैं। कोहिनूर के कुछ खौफनाक राज। ब्रिटेन की रानी के ताज पर विराजित यह हीरा बेहद खूबसूरत और अतुलनीय है, लेकिन इसका इतिहास इसकी इन खूबियों से कहीं ज़्यादा खौफनाक है। इसे पाने की ख्वाहिश बहुत से लोगों में रही, बहुत से लोगों ने इसे पाया भी, लेकिन जिन जिन के पास यह मनहूस हीरा रहा उनका पूरा का पूरा खानदान तबाह हो गया, उनकी ज़िंदगी नरक से भी बदतर हो गई। कभी भारत की धरोहर रहा कोहिनूर का हीरा सदियों से ऐसे सांप से जूझ रहा है जिसकी वजह से अपने मालिकों के लिए कष्ट का कारण बनता जा रहा है। जानना चाहते हैं ऐसा क्या था कोहिनूर हीरे की खौफनाक चमक के पीछे का काला राज? इस अनमोल हीरे की खोज वर्तमान आंध्र प्रदेश गुंटूर जिले में स्थित गोलकुंडा की खदानों में खुदाई के दौरान हुई थी, लेकिन यह कब बाहर आया, सबसे पहले किसने इसे देखा, इसका कोई प्रमाण दर्ज नहीं है। तेरहवीं शताब्दी से इस हीरे को श्राप से ग्रस्त माना गया है और इसका पहला प्रमाण मिलता है बाबरनामा के अनुसार बारह सौ चौरानवे ईस्वी में सर्वप्रथम यह हीरा ग्वालियर के एक राजघराने के पास था, लेकिन उस समय किसी ने इसे कोहिनूर का नाम नहीं दिया था। सन 1306 के आसपास इस हीरे को अपनी पहचान मिलने लगी। जिसने इसे पहचाना उसने यह भी साफ कर दिया कि इस हीरे का मालिक संसार पर राज तो करेगा, लेकिन उसके साथ ही दुर्भाग्य भी उसकी किस्मत का हिस्सा बन जाएगा। किसी ने इस बात पर विश्वास नहीं किया, लेकिन जब सबसे पहले यह हीरा काकतीय वंश के पास आया और उसके आते ही उस वंश पर जो ग्रहण लगा, उसके बाद बहुत से लोग शापित कोहिनूर की बात को सच मानने लगे। 1323 ईस्वी में तुगलक शाह प्रथम से लड़ाई में काकतीय वंश पूरी तरह समाप्त हो गया। कोहिनूर हीरा हर पुरुष राजा के लिए एक शाप साबित हुआ है। जिसने भी इसे पाने की कोशिश या अपना बनाया, इस हीरे ने उनके पूरे वंश को समाप्त कर दिया। मुगल सल्तनतों की समाप्ति। काकतीय वंश के बाद यह हीरा मोहम्मद बिन तुगलक के पास आ गया। इसके बाद सोलहवीं शताब्दी के मध्य तक रोशनी का यह पहाड़ अलग अलग मुगलों संतानों के पास रहा, लेकिन जिस जिसके पास यह रहा उन सबका अंत बेहद दर्दनाक रहा। शाहजहाँ का अंत। जब यह हीरा शाहजहाँ के पास आया तब उसने अपने सिंहासन में इसे जड़वा लिया और इसी के साथ उसका अंत भी करीब आ गया। शाप का प्रमाण। शाहजहाँ की प्रिय बेगम मुमताज महल का इंतकाल, शासन का उसके बेटे औरंगजेब के हाथ में जाना, उसके बेटे द्वारा बंदी बनाया जाना कुछ इसी हीरे के शाप के कारण माना जाता है। नादिर शाह। सत्रह सौ उनतीस ईस्वी में फारसी आक्रमणकारी नादिर शाह ने मुगल सल्तनतों का पतन कर इस हीरे को अपना बना लिया और वह इसे अपने साथ पर्सिया ले गया। नादिर शाह ने ही इस हीरे का नाम कोहिनूर यानी रोशनी का पहाड़ रखा। नादिर शाह की भी हत्या हो गई और फिर यह हीरा अफगानिस्तानी के शाहजहाँ अहमद शाह दुर्रानी के पास पहुंच गया। अहमद शाह दुर्रानी। अहमद शाह दुर्रानी की मौत के बाद यह हीरा उसके उत्तराधिकारी शाहजहाँ दुर्रानी के पास पहुंच गया और उसके कुछ समय बाद ही मोहम्मद शाह ने शाह शुजा का सिंहासन छीन लिया। अठारह सौ तेरह ईस्वी में अफगानिस्तान का अपदस्थ शहंशाह शाह शुजा कोहिनूर हीरे के साथ भागकर लाहौर पहुंचा और उसने कोहिनूर हीरे को पंजाब के राजा रंजीत सिंह को सौंप दिया। इस हीरे के बदले राजा रंजीत सिंह ने शाह शुजा को अफगानिस्तान का राज सिंहासन वापस दिलाया और आखिरकार यह हीरा फिर से एक बार भारत लौट आया। इस हीरे को हासिल करने के महज कुछ ही समय बाद पंजाब का राजा रंजीत सिंह की मौत भी हो गई और उसकी गद्दी उनके उत्तराधिकारी तक भी नहीं पहुंची।
शाप की हकीकत। रंजीत सिंह की मौत और उनके उत्तराधिकारी की दुर्दशा देखने के बाद अंग्रेजी हुकूमत को भी यह बात समझ में आ गई कि वाकई इस हीरे के साथ कोई ना कोई शाप जुड़ा है। इस हीरे के शाप की बस एक ही काट थी कि अगर कोई महिला कोहिनूर को पहनती है तो यह शाप विफल हो जाएगा। यह बात जानने के बाद अंग्रेजी सरकार ने यह निर्णय किया कि इसे कोई पुरुष नहीं बल्कि महिला ही पहनेगी। 1936 में जब कोहिनूर अंग्रेजों के हाथ लगा तो किंग जॉर्ज षष्ठम की पत्नी क्वीन एलिजाबेथ के क्राउन में इसे जड़ा दिया गया और तब से लेकर आज तक यह हीरा ब्रिटिश राजघराने से संबंधित महिलाओं की ही शोभा बढ़ाता जा रहा है।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, comment व शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको इस चैनल के माध्यम से और नई-नई जानकारी मिल सके।